गुना में सेक्डो की तदाद में आदिवासी समाज के जैस आदिवासी संगठन के नर्त्यूत में कॉलेज रोट से हनुमान चौराह होते हुए कलेक्टर रैली के माध्यम से पहुँछे जहां आदिवासी समाज के परतिनिदीयों ने साशन और प्रसाशन पर जम कर हमला बोल क्योंकि इस बांद के बनने से आसपास के दस से अधिक गाउं प्रभावित होंगे जिसके चलते आदिवासियों की जमिन सहित मुलभूत सुविधाओं से वंचित होना पड़ेगा जित्रित हुए और राजपाल के नाम अपर क्लेक्टर सोनम जैन को ग्यापन में समीधान मनुच्छित धारा 141 का हवाला भी दिया कि समाज के लोग आए हुए थे अपनी जो समस्या थी उनको लेके अभी इन्होंने आकर के गुना कलेक्टर मोदे को जो मोदे के मादजम से अपर कलेक्टर मोदे हैं, उनके मादजम से राजपाल को ग्यापन दिया है, जानने कोशिस करते हैं, क्या था ग्यापन में, क्या मामला है, क्या नाम है आपका? जी मेरा नाम जेल चौपड़ा है, आपका बहुत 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 दिनवाद पत्रकरवंदू, आज का जो ग्यापन था, जो गुनाजिले के अंदर बवोनी बदान सवा में गॉल्ट औरिया का बांद बनाये जा रहा है, वह जो बांद है, उसके बनाने से लगभग लगभग 10 से ग्यारा गाउं उसके डूब में आ रहे हैं, जिससे जो आदिवासी लोग हैं वो वे दखल होंगे, सासन पर सासन के दौर कोई भी ऐसी बवस्ता नहीं की गई, वे दखल के बाद वहां के जाकर रह सके, एक पहली चीज़, आप बता रहे हैं कि वहाँ ग्यारा गाउं ल देखिए, आपका कहना सही है, परन्तु देखिए, जो अनुसुचित छेतर है, संविधान के अनुसुचित पांचवी और छटवी ये कहती है, कि अगर गाउं के अंदर आपको कोई भी परीवर्तन करना, कोई प्रोजेक्ट, उसमें ग्रामसवा से आपको बातचीत करना च पास पानी है, हमारे एक कहना था, कि अनुसुचित पांचवी और छटवी के तहट हमसे बातचीत करना चाहिए, ग्रामसवा बठाना चाहिए, तो कि आप से बातचीत नहीं की थी, परसासन ने, नहीं हमसे कोई भी बातचीत नहीं की गई है, सीधा उसको मंजूरी दी गई और अगर इस तालाब की जो परियोजना गौल टोरिया परियोजना को नरस्त नहीं किया, तो आगामी आंदोलन भी होगा, हमें ऐसा तालाब नहीं चाहिए, देखिए, अगर आप विकास कर रहे हैं, तो हमारा हित हो, ऐसा विकास चाहिए, अभी आपने जब आके यहां मद्लिपरदेश शासन ही हमको आस्वासन देता है, आदिवासी की कोई नहीं सुनता, आस्वासन हम मानेंगे, और हम संभी दहान पर हम विस्वास करते है、 तो उनका भी आस्वासन मान लिया, बाकी राजपाल महुदे और मद्लिपरदेश शासन से, CMG आप से भी अमारी लाइकी बात करते है